Hi friends, blouse cutting centre में आपका स्वागत है। डॉट वाली ब्लाउज क्रॉस कट किस तरह कट किया जाता है उसका कटिंग बताएंगे। ये ब्लाउज आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा पहना जाता है, तेलंगाना में। तो चलिए फ्रेंड, इसका कटिंग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले measurement समझ जाता है। ब्लाउज का लेंथ चौदह इंच है, शोल्डर पंद्रह इंच, स्लीव का लेंथ दस इंच है, स्लीव का राउंड साढ़े दस, आर्म होल सोलह इंच रहेगा। अपर चेस्ट थर्टी फाइव है, चेस्ट इसका थर्टी सिक्स, डॉट का जो ले, लेंथ है नाइन एंड हाफ, वेस्ट इसका तीस इंच है, फ्रंट सिक्स इंच रहेगा, बैक इसका आठ इंच रहेगा। तो चलिए फ्रेंड, इसका कटिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले नीचे एक मार्किंग कर लेंगे इस तरह से, जैसे नॉर्मल ब्लाउज में सेम नॉर्मल ब्लाउज ही कट होगा। ये चौदह इंच लेंथ है इसका, पंद्रह इंच पे मार्किंग करेंगे। दूसरा मार्किंग जो करेंगे वो छः इंच पे करें, सेम उसी तरह से इस तरफ भी मार्किंग कर लेंगे। सीधा लाइन खींचेंगे, देखिए इस तरह से। वेस्ट का मार्किंग सबसे पहले करेंगे। तीस इंच वेस्ट है, साढ़े सात इंच चौथा भाग आएगा, एक इंच डॉट के लिए देंगे, बैक में डॉट रहेगा, लिख लेंगे। साढ़े दस राउंड है इसका, तीस इंच वेस्ट है। अपर चेस्ट थर्टी फाइव है, पैंतीस इंच, पौने नौ चौथा भाग आएगा, पौने नौ इंच पे मार्किंग कर लेंगे। हाफ इंच लूज देंगे जब आठ इंच डीप रहेगा, आठ इंच डीप में हाफ इंच लूज देना है, नहीं तो टाइट हो जाएगा आपका ब्लाउज। इस तरह से देखिए हाफ इंच पे मार्किंग कर ले, साइड का मार्किंग कर लेंगे पहले इस तरह से। दूसरा मार्जिन के लिए सवा इंच से डेढ़ इंच मार्जिन दे सकते हैं आप। शोल्डर इसका पंद्रह इंच है, देखिए शोल्डर पंद्रह इंच है, इसमें डेढ़ इंच माइनस कर देंगे जब आठ इंच डीप रहेगा, डेढ़ इंच माइनस कर दें। सीधा लाइन खींचना है, देखिए इस तरह से स्ट्रेट लाइन खींच ले। उसके बाद हाफ इंच क्रॉस रहेगा, इस तरह से क्रॉस मार्किंग कर ले। देखिए हाफ इंच क्रॉस रहेगा, इस तरह स्केल से मार्किंग कर लेंगे आर्म होल का। इसको मापना है, सोलह इंच आर्म होल है। पहले इसका शोल्डर मार्किंग करेंगे, देखिए तीन इंच का चौड़ाई देंगे शोल्डर का। नेक का भी मार्किंग कर लेंगे, आठ इंच डीप है तो साढ़े आठ इंच पे मार्किंग करना है इस तरह से। मार्किंग करने के बाद हाफ इंच शोल्डर डाउन रहेगा, कभी भी डीप कम हो तो हाफ इंच डाउन देना है। आर्म होल सोलह इंच है तो साढ़े सोलह इंच आना चाहिए कभी भी। देखिए सोलह इंच आ रहा, थोड़ा सा डाउन कर लेंगे इसको तब साढ़े सोलह हो जाएगा। इस तरह से थोड़ा सा डाउन कर ले, क्वार्टर इंच, इस तरह से साढ़े सोलह हो जाएगा। नेक का मार्किंग कर लेंगे, नेक का चौड़ाई सवा तीन इंच देंगे। नेक का चौड़ाई ब्रॉड सवा तीन इंच दिए। देखिए इस तरह से साढ़े तीन तीन इंच भी रख सकते हैं आप। इस तरह मार्किंग करके राउंड शेप देंगे इसको, मतलब गोल गला बनाएंगे इसको। इस तरह से कट कर लेना है आपको, सीधा मार्किंग के ऊपर ही कट कर लें। देखिए इस तरह से चटका लगा लेना है नेक के पास, साइड में मार्जिन के पास, इस तरफ इस लाइन से डॉट देना है आपको। साढ़े चार इंच का डॉट रहेगा बैक का, नीचे की तरफ हाफ इंच रहेगा, टोटल एक इंच रहेगा डॉट। जितना देखिए इस तरफ है उतना इस तरफ रखना है डॉट। साढ़े चार इंच का डॉट देंगे इसको। इस तरह से व्हील चला लें, दोनों तरफ मार्किंग आ जाएगा। मार्किंग कर लें आप इस तरह से। साइड में इसका हाफ इंच क्रॉस कर लेना है, इस तरह से क्रॉस कर लें हाफ इंच। ज़्यादा डीप रहेगा तो ज़्यादा क्रॉस होता है, डीप कम है आठ इंच डीप है इसलिए हाफ इंच दिए हैं। डॉट का मार्किंग कर लेंगे इस तरह से। चलिए फ्रंट कट कर लेते हैं आप। क्रॉस कपड़ा में कभी भी कट होगा, क्रॉस कट ब्लाउज। देखिए इस तरह से सीधा रखना है कपड़ा आपको। उसके बाद देखिए क्रॉस करने के लिए इस तरह से आपको करना है कपड़ा को। देखिए इस तरह से ऐसा करने के बाद देखिए एक मार्क मिल जाएगा आपको, लाइन, उसी लाइन पे देखिए इस तरह से क्रॉस रखना है ब्लाउज को। क्रॉस रखने के बाद मार्किंग करेंगे। देखिए इस तरह से मार्किंग कर ले पहले शोल्डर के तरफ। ये लाइन जो देख रहे हैं क्रॉस, उसी के हिसाब से मार्किंग करना है सीधा, तभी आपका ब्लाउज क्रॉस में बनेगा। देखिए इस तरह से मार्किंग नहीं करना है आपको, क्योंकि तो ये क्रॉस नहीं होगा। क्रॉस करने के लिए जो लाइन खींचे हैं सेंटर में, उसी हिसाब से मार्किंग करना है आपको, उसी के लेवल में मार्किंग करना है। देखिए उसी का लेवल में जैसा वो लाइन है उसी तरह से इसको भी मार्किंग कर लेना है स्ट्रेट। उसके बाद बैक को रखेंगे इसके ऊपर, इस तरह कपड़े को, नीचे का कपड़े को सीधा कर लेना है। शोल्डर फ्रंट का डीप छः इंच है, शोल्डर इसका पंद्रह इंच है। इस तरह से मार्किंग कर लेंगे तो कपड़ा थोड़ा कम हो गया इधर।
पंद्रह इंच शोल्डर में जब छः इंच डीप हो तो पौने दो इंच माइनस हो जाएगा फ्रंट इसका। उसी लाइन पे इस तरह से रख लेना है। देखिए उसी तरह से लाइन के ऊपर इस तरफ थोड़ा सा फ्रंट कम आएगा, क्वार्टर इंच। इस तरह से सीधा मार्किंग कर लेंगे। आर्मोल की तरफ भी डॉट के लिए इस तरह से थोड़ा सा नीचे कर लें, सामने की तरफ लेके जाएंगे। जितना बड़ा डॉट चाहिए उतना सामने की तरफ लेके जाएं, कम से कम पौना इंच का डॉट रहेगा, तो रेडी हाफ इंच का आएगा डॉट। देखिए इस तरह से मार्किंग हो जाने के बाद नेक का मार्किंग साढ़े छः इंच पे करेंगे। छः इंच डीप है तो साढ़े छः इंच पे मार्किंग कर लेंगे इस तरह से। चौड़ाई इसका तीन इंच देंगे ब्रॉड नेक का। इस तरह से मार्किंग करने के बाद गोल गला देंगे। देखिए इस तरह से मार्किंग कर लें राउंड। डॉट का पॉइंट इसका साढ़े नौ इंच पे है, हाफ इंच छोड़ के ऊपर की तरफ से साढ़े नौ इंच पे मार्किंग कर लेंगे। सीधा लाइन खींचेंगे इसको डॉट पॉइंट को। चेस्ट का जो लाइन है उस लाइन के नीचे एक और मार्किंग करेंगे। चेस्ट का तेरहवां हिस्सा पौने तीन इंच होता है, हाफ इंच मार्जिन के लिए देंगे। नीचे की तरफ जहां बेल्ट अटैच होगा इस तरह से एक और मार्किंग कर लेंगे इस तरह से सीधा। चेस्ट का दसवां हिस्सा छत्तीस चेस्ट के लिए पौने चार इंच आएगा, पौने चार इंच पे मार्किंग कर लेंगे। नीचे की तरफ भी सेम मार्किंग कर लें पौने चार इंच का, सीधा मार्किंग कर लेंगे। उसी पे डॉट रहेगा, सेंटर का डॉट। सेंटर का डॉट तीन इंच का देंगे। छत्तीस चेस्ट के लिए कम से कम तीन इंच का डॉट देना पड़ेगा आपको। देखिए इस तरह से मार्किंग कर लेंगे डॉट का। इस, इस लाइन के सेंटर में देखिए दोनों के सेंटर में क्रॉस मार्किंग करना है इस तरह से। इस तरफ पौने दो इंच पे मार्किंग करके सेंटर का जो डॉट है वो देंगे। इस तरफ का जो डॉट है इस तरह मार्किंग कर ले। इस तरफ सवा दो इंच गैप देंगे डॉट का, आर्मोल का जो डॉट है इस तरह से मार्किंग कर ले। तीन ही डॉट रहेगा इसमें। थर्टी सिक्स चेस्ट के लिए तीन डॉट ही काफ़ी है। इस तरफ सवा तीन इंच देंगे। देखिए इस तरह क्रॉस मार्किंग कर लेंगे। मार्जिन के लिए भी थोड़ा सा सामने की तरफ कर लेते हैं, आपको सही से दिखेगा। इस तरफ हाफ इंच मार्जिन के लिए देना है हुक आई के लिए। देखिए इस तरफ सवा तीन इंच है, तीस इंच इसका वेस्ट है, थर्टी इंच, तीस इंच। इस तरफ साढ़े सात इंच पे रखेंगे, सवा तीन इंच माइनस कर देंगे। देखिए इस तरह से सवा तीन इंच माइनस कर दें, इससे क्या होगा, आपका वेस्ट परफेक्ट आ गया। साइड का मार्किंग कर लेंगे मार्जिन के लिए भी, इस तरह से इसको कट कर लेंगे। इसका काम हो गया है, मार्किंग का काम हो गया, कटिंग कर लेंगे इसको। कभी भी इस तरफ मार्जिन छोड़ के कट करें नेक के तरफ। देखिए इस तरफ भी मार्किंग के ऊपर ही कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से आर्मोल को थोड़ा सा ऊपर की तरफ रखना है, साइड में, सीधा नीचे की तरफ कट नहीं करना है। इस तरह से चटका लगा लें डॉट के पास, इस डॉट को भी जो मेन डॉट है इसको भी चटका लगा लेंगे। इस तरफ भी आर्मोल डॉट को भी व्हील चला लेंगे, व्हील मार्किंग चला लेंगे। इससे क्या होगा, दोनों तरफ मार्किंग आ जाएगा आपका। सबसे पहले आर्मोल का शेप कटिंग करेंगे। देखिए इस तरह से कट किया जाता है। इस तरह से देखिए दोनों चटका मिला के इस तरह पकड़ लें। पकड़ने के बाद देखिए इस तरफ घुमा ले थोड़ा सा अपने के तरफ, अपना तरफ रख लें आर्मोल को। इससे क्या होगा, कटिंग करने में इजी होगा। इस तरह देखिए मार्किंग कर लेना आपको थोड़ा सा। देखिए इस तरह से आर्मोल का शेप देना है, यहाँ तक ही देना आपको, पूरा आर्मोल को नहीं देना है। इस तरह देखिए चटका लगा लेंगे, डॉट को भी चटका लगा लें। बेल्ट का देखिए मार्किंग किस तरह किया जाता है, कितना बेल्ट आएगा उसका बारे में बताएंगे। इस तरह से फोल्डिंग करने के बाद बैक के ऊपर इसको रखेंगे। देखिए इस तरह से बैक के ऊपर इस तरह से रख लेना आपको, लाइन मिला के मार्किंग दोनों मिला के चेक करना है कितना इसका डॉट आएगा। देखिए चेस्ट का जो लाइन है उससे कभी भी एक इंच नीचे की तरफ ही दें। चेस्ट का जो लाइन है वहाँ तक आप बेल्ट को दे सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चौड़ा हो जाएगा, इसलिए इसको तीन इंच का बेल्ट देंगे इसका साइड का। देखिए तीन इंच पे मार्किंग करने के बाद इसका साइड का जो मार्जिन है उसको कट कर लेंगे इस तरह से। देखिए इस तरह से क्रॉस कट कर लेना है आपको। इसको चटका लगाएंगे, डॉट को इस तरह से चटका लगा लें। इसके ऊपर चाहिए तो व्हील भी चला सकते हैं, व्हील मार्किंग। देखिए इस तरह रखने के बाद एक मार्किंग कर लेंगे। देखिए जो बचा है ये वही बेल्ट होगा। तीन इंच का बेल्ट है तो चार इंच का बेल्ट कट होगा कभी भी।
तो चलिए बेल्ट कट कर लेते हैं इसका। देखिए इस तरह से आपको कपड़ा लेना है, सीधा मार्किंग करेंगे पहले नीचे की तरफ भी। कभी भी कोर पीस नहीं लेना है, जब कपड़ा कम हो तो आप ले सकते हैं, लेकिन कोर पीस को निकाल देना है। कभी भी कोर पीस सीधा नहीं होता है। तीन इंच का बेल्ट था, चार इंच पे मार्किंग कर लेंगे इस तरह से। सीधा ऊपर की तरफ भी मार्किंग कर लेंगे इस तरह। इस तरफ हाफ इंच क्रॉस रहेगा, हाफ इंच इस तरह क्रॉस रखना है। बेल्ट कभी भी नीचे की तरफ कमर कम होता है इसलिए क्रॉस रखा जाता है। तीस इंच वेस्ट है, साढ़े सात इंच पे मार्किंग करेंगे। सवा दो इंच का दूसरा मार्किंग करेंगे मार्जिन के लिए। इस तरह से हल्का सा क्रॉस मार्किंग कर लेना है। इस तरफ देखिए जितना है फ्रंट का जो क्रॉस होता है हुक पट्टी के तरफ उतना ही रख लेना है। इस तरफ पौने चार इंच था, यहाँ पे एक इंच डाउन रखना है बेल्ट को सेंटर में। इस तरह से क्रॉस मार्किंग करने के बाद इसको कट कटिंग कर लेंगे। कट कर लेना है आपको, सीधा मार्किंग के ऊपर ही कट कर लें, मार्जिन छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। तीन इंच का बेल्ट था, चार इंच पहले ही मार्जिन दोनों तरफ रख लिए, चार इंच पे कट किए तो हाफ हाफ इंच दोनों तरफ मार्जिन हो गया। बेल्ट का कटिंग पूरा हो गया। चलिए स्लीव कट कर लेते हैं। इस तरफ एक मार्किंग कर लेंगे, कपड़ा आड़ा टेढ़ा इसलिए दस इंच का लेंथ है, ग्यारह इंच रखेंगे। कभी भी दोनों तरफ हाफ हाफ इंच मार्जिन के लिए रखना है। इस तरह से सीधा लाइन खींचेंगे, नीचे की तरफ मार्जिन को मार्किंग कर लेंगे हाफ इंच के लिए। साढ़े दस इंच इसका राउंड है, लिख लेंगे साढ़े दस इंच। सवा पाँच इंच उसका आधा आएगा। इस तरफ पौने चार इंच डाउन देना है आर्मोल का। सेकेंड मार्किंग कर लेंगे सीधा लाइन खींचने के लिए। इस तरह से सीधा लाइन खींच लें। आर्मोल सोलह इंच है, साढ़े सोलह इंच आना चाहिए। सवा आठ इंच ऐसा क्रॉस रख लेंगे। इसके ऊपर एक मार्किंग करेंगे दूसरा मार्जिन के लिए। इस तरफ हाफ इंच, इस तरफ तीन इंच तक, पौने तीन इंच रख के इस तरह क्रॉस आपको इस तरह शेप लेना है आर्मोल का, स्लीव का आर्मोल का। स्लीव का मार्किंग पूरा हो गया, इसको कटिंग कर लेंगे। देखिए इस तरह से आपको कट कर लेना है, सीधा मार्किंग के ऊपर ही कट कर लें। इस तरफ चटका लगा लेंगे, इस तरफ भी चटका लगा लें, सेंटर में भी चटका लगा लें। फ्रंट का आर्मोल को हल्का सा शेप देंगे। देखिए हाफ इंच का इस तरफ, इस तरह से मार्किंग करने के बाद इसको कट कर लेंगे। इस तरह से आपको कट कर लेना है। इधर चटका लगा लेंगे, फ्रंट है ये। बैक को भी हल्का सा लेवल कर लेंगे, देखिए इस तरह से। तो चलिए फ्रेंड, आज का कटिंग पूरा हो गया। हमारा कटिंग पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ बहुत सा डिजाइन का, गाउन का, ब्लाउज का फ़ोटो डालते रहते हैं।